टीलार की टीम आज बदरवा की खूबसूरत वादियों में जो है वो गूमने आई थी और खूबसूरत वादियों में एक अनोखी चीज जो है वो टीलार को दिखी और टीलार ने सोचा कि वो आप सब को जो है वो दिखाई जाए नमस्कार तो आप सभी देख रहे हैं टीलार और इस समय बदरवा के अंदर जो है वो मौजूद है इस समय हम और मैं आपको दिखाना चाहूंगा किस तरह से यहां पर आप देखेंगे कि बदरवा काफी खुबसूरत है और खुबसूरिती के हिसाब से आप यहां पर देखेंगे कि एक गराट जो है वो बनाई गई थी एक समय की बात थी जिस समय इस गराट को बनाया जाता था और इस गराट का जो था वो यूज किया जाता था एक समय ऐसा था जिस समय में इस गराट की जो अगर हम गराट की बात करें गराट इसलिए बना जात आप देख रहे होंगे किस तरह से यहाँ पर एक टाइम पर आप देखेंगे किस तरह से पानी बहने का एक रास्ता जो है वो बनाया गया और इस तरह से जो था वो यहाँ से बैठा था और बहते हुए एक आगे गराट में गराट में क्या होता था कि वहां पे जो पईया था वो पईया लगा दिया जाता था जो चक्की होती थी उसको लगा दिया जाता था पानी उस पर पढ़ता था तो गूमना शुरू कर जाता था आपको दिखाएंगे बड़े प्यार से दि है वो चल रहा है electronic period जो है वो चल रहा है और electronic period के दोरान जो सब काम है जरनेटर के दोरा होते हैं electricity के दोरा होते हैं और पहले के समय में क्या किया जाता था आप देखेंगे किस तरह से जो पानी है वो यहां से किस तरह जि avons आप वो चक्की पिसता सा ilra णकिस तरह से जो हां ग्राट चलता था जिन एरियाज में पानी नहीं होता था उन्त जगाмы को बेल होते थे उनको माद्य था कि जिससे आप गेहूं पीच सकते थे मकी पीच सकते थे तो एक सादन जो था वो यही बना हुआ था आपको दिखाएंगे कैमरा मैंन से कहूंगा थोड़ा कैमरा रोटेट करके दिखाएंगे अभी समय जो है वह हालत इसकी काफी जो है वह खराब है हालत आप इस स का यूज जो है वो नहीं होता इस समय इसका जो यूज है वो यहां पर हमें देखने को नहीं मिलता क्या कूंकि कि इलक्ट्रोनिक टाइम जो है वह शुरू हो चुका है अप इसकी जुरूरत नहीं है तो एक ठायें पर लोग जो थे वो यहीं पर लगाया करते थे एक पहिया जो था वो यहीं पर लगाया जाता था आप देखेंगे कि इसके बीच में आपको दिखेगा एक पैस आपको केमरेमेन को कहूंगा अन्दर जाए अन्दर जाके आप देख दिखाएं कि एक यहां पे आपको थोड़ा सा स्पेस दिख रहा होगा न यह स्पेस में क्या होता था कि पानी जो है वो उपर से बहता था यहां पे एक पईया लगाया जाता था एक चक्की जो थी वो लगाई जाती थी तो उसके दुआरा जो है वो चक्की पूरी जो थी वो गोल गूम और मैं आपको बता दू टर्बाइन जिस तरह टर्बाइन कहते हैं हम तो टर्बाइन वह जो थी वह यहां पर गूमती थी और कहीं ना कहीं लोगों का उस समय एक माद्यम भी था कमाने का जो था वह माद्यम था गेहूं वगेरा आदी उसमें पैसे की भी कोई खास वैल्यू जो वह नहीं थी अगर कोई आटा पीस ने आता था गेहूं लेके आता था या मकी लेके आता था तो उसमें से उससे जादा मकी ले लिए जाती थी और पीस के जो है कम उसमें दी जाती थी आप देखेंगे कि अभी भी यहां से जो है पानी का रस्ता बना हुआ है क्योंकि भॉरा सिस्टम जो है वो आपको दिखेगा कि किस तरह से पानी को जो मोड दिया गया पानी को किस तरह से यहां पर टर्बाइन जो थी वह यहां पर भी फिक्स की जाती थी और किस तरह से उसका जो है वह यूज होता था एक बड़ी खास चीज है अगर हम बात करें न तो पूरे हिंदोस्तान में इस तरह की जो चीजें थी काफी खूपसूरत जो थी वह दिखती थी हमें खुपसूरती जो थी वह हिंदोस्तान की कई ने कई यहां से दिखती थी लेकिन आज के समय जिस तरह से लेक्ट्रोनिक टाइम आ गया जिस समय यह थोड़ी सी अब हम देखनेंगे एडवांस हो चुके हैं सारे देश एडवांस हो चुके हैं अ उस वज़ा से जो है अब जो चीजें है वो जर्नेटर पे चलती है और जर्नेटर पे चलते जो है आज के टाइम पे गेहूं पीसा जाता है या मक्की पीसी जाती है तो समय बदला और समय के साथ लोग बदले और लोगों के साथ इस समय जो है वो फास्ट जो है समय वो आ गया और लोग भी फास्ट हो गए क्योंकि उस समय जब गराट से गेहू मक्की सी जाती थी तो काफी स्लो जो है वो काम होता था लेकिन अब जब electronic टाइम आ गया तो काम जो घंटों का काम था वो मिंटों में होने लगा और मिंटों में जब काम होने लगा तो इसान का वक्त बचने लगा और कम समय में उनका काम जो है वो जादा निकलने लगा तो मुनाफ़ा भी कहीं न कहीं जादा होने लगा तो इन चीजों को छोड़के जो है इनसान अलेक्टरोनिक की तरफ बागा जिस तरफ आज के टाइम हंगर हम बात करें जरनेटर आदी की बात करते हैं तो उस तरफ जो है वो जादा जोर दिया गया और इसी के साथ मैं आपको बताओं यहां पर इन एरियास की अगर हम बात करेंगे तो जो लोग थे पहले अब इसी गराट के उपर चलते थे और कहीं अभी भी बहुत सारे एरियास ऐसे हैं जहां पर गराट आज भी हमें देखन किसी ने गराड लगाया है तो वह अपने लिए और साथ में उस समय जो चीजें थी जो हम खाते थे खाना वह कहीं न कहीं है थी आज के समय में आप सभी जानते हैं जिस तरह की खेती बाड़ी होती है उसमें पैस्टिस जो है वह डाले जाते हैं उसमें खात जो थी वह साइड जो हैं वह डाले जाते हैं जो खाद है वह डाली जाती है जिसकी वज़ास से कहीं न कहीं इंसानों पे भी अब असर जो है वह देखने को मिलता है अब वक्त बदला वक्त के साथ इंसान बदला और इंसान के साथ सब कुछ जो है खाना जो हमारा जो हेल्दी खाना थ को नहीं मिलती थी जिस तरह से आज के समय में अगर हम बात करें जिस तरह का खाना हमें मिल रहा है मार्किट के अंदर आप कोई भी खाना लेते वहां पर आप देखेंगे किस तरह से आज जो है बिमारिया नहीं नहीं बिमारियां जो है वो जागरूत हो रही है किस तरह की नह लेकिन उसे किस तरह से त्यार किया जाता है और किस तरह से त्यार किया जाता है और उसके बाद वो बनता है हाईजीनिक फ्रूट और वो हाईजीनिक फ्रूट हम आप जैसे आम लोग जो है वो खाते हैं और उस खाने के बाद हम बिमार होते हैं और ऐसी ऐसी बिमारियां जो हमने कभी सुनी नहीं होती वो हमें देखने को मिलती है और हमारे जैसे आम लोग करते थे जमीनदारी करते थे वो चीजें आज हमें देखने को नहीं मिल रही हैं तो एक चोटी सी चीज जो थी वो टियालार आपके लिए लेके आया था आप देखते रहें टियालार मुझे दीजे इजादत नमस्कार